हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे nptel exam के बारे में। तो पूरी डिटेल देंगे आपको कि nptel exam कब होने वाला है, कौन सा एग्जाम किस डेट को होगा और कौन सा एग्जाम किस डेट को नहीं होगा, और अगर आपका दो से ज़्यादा एग्जाम पड़ जाता है तो वो कैसे होगा, एग्जाम का Refund कैसे आप ले सकते हैं, और जिनको ई मॉडिफाइड सर्टिफिकेट दिया गया है कोविड नाइन्टीन वाला, तो उनको एग्ज़ाम देना कंपलसरी है या फिर नहीं है, इन सब चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। तो आपको बता दें कि इस वीडियो में हम बात करेंगे सिर्फ April Exam के बारे में, जो अप्रैल में होने वाला था एग्ज़ाम 24 और 25 अप्रैल को, उसे पोस्टपोन किया गया था एक बार फिर से जून में, जून के बाद फिर पोस्टपोन किया गया उसे 10 और 11 जुलाई को रखा गया था, और उसके बाद फिर से पोस्टपोन हुआ था। तो नया डेट आपके सामने है। तो चलिए हम आपको लेकर चलते हैं लैपटॉप के स्क्रीन पर और दिखाते हैं कि क्या-क्या डेट, नए नए डेट हैं और कैसे कैसे पूरा डिटेल आपको प्रोसीड करना है। अगर आप चाहें तो एग्जाम सिटी भी चेंज कर सकते हैं और जो भी ये मॉडिफाई आपको करना होगा उसका लास्ट डेट है 19 जुलाई तक। तो आप लोग कल से पहले जो भी कुछ आपको करना होगा आप लोग कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें दी गई है वेबसाइट पर, तो चलिए हम आपको दिखाते हैं सीधे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये मेल के थ्रू आया था मेरे पास। तो यहाँ पर लिखा गया कि ये 24-25 अप्रैल 2021 को जो एग्ज़ाम होने वाला था, जो पोस्टपोन हो गया था पैंडेमिक की वजह से, बट अभी स्थिति सुधर रही है, कंडीशन गेटिंग बेटर। तो एग्ज़ाम को जो पोस्टपोन हुआ था उसे अगस्त महीने में कराने के बारे में कहा गया है। नीचे में डेटा है पूरा। तो आप देखिए यहाँ पर 8 अगस्त 2021 को संडे है, उस दिन 9 बजे से 12 बजे मॉर्निंग सेशन होगा, आफ्टरनून सेशन होगा 2 से 5, 3 घंटे का एग्जाम होगा। और यहाँ पर एक लिस्ट दिया हुआ है कौन कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम किस दिन को होने वाला है। तो 8 अगस्त को यहाँ पर लिस्ट है, ये यहाँ पर ओपन हो जाएगा आपका। ये 19 अगस्त का है, 8 अगस्त का ये वाला है, ठीक है। तो ये रहा 8 अगस्त का, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं 8 अगस्त और यहाँ पे 19 अगस्त। तो हम और भी देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। तो 19 अगस्त को भी दो सेशन में एग्जाम होगा, मॉर्निंग सेशन और आफ्टरनून सेशन। अब देखिए हम नीचे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, बहुत ही छोटा वीडियो बनने जा रहा है ये वाला। लर्नर have to, आपको एग्जाम देने जाना होगा खुद, Online Exam नहीं होगा ये वाला, इन पर्सन एग्जाम होगा, मतलब कि Offline pen and paper mode में। और जो भी कोविड नाइन्टीन के रूल और रेगुलेशन है सबको फॉलो किया जाएगा एग्जाम सेंटर के पास। और certificate earn after giving the in person, जो भी सर्टिफिकेट आपको मिलने वाला है इस एग्जाम को देने के बाद वही वैल्यू रहेगा, मतलब उस सर्टिफिकेट की वैल्यू रहेगी फ्यूचर में अगर आप उसका कहीं यूज करना चाहेंगे तो। बाकी आपको पता होगा कभी ई मॉडिफाइड या फिर एक कोविड इम्पैक्टेड सर्टिफिकेट अभी दिया गया था जिनका फाइनल ईयर का एग्जाम था उन लोगों को। यहाँ पर एक लिंक दिया हुआ है, यहाँ से जाकर आप लोग अपना एग्जाम सिटी चेंज कर सकते हैं। अगर आप दूसरे सिटी में एग्जाम देना चाहते हैं, अगर आप हो सकता है कहीं और चले गए हैं, तो यहाँ से आप जाकर 19 जुलाई शाम के 5 बजे से पहले इसे फिल करके अपना एग्जाम सिटी आप चेंज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं एग्जाम नहीं देने के बारे में तो आप कैंसिल और Refund ले सकते हैं। 80% फीस आपको Refund मिल जाएगा 3 से 4 हफ्ता के अंदर।
और ये भी काम आप कल शाम पाँच बजे से पहले करना होगा। अगर आपका दो एग्जाम है nptel का, तो आप चाहें तो एक एग्जाम को रख सकते हैं और एक एग्जाम को कैंसिल कर सकते हैं, ये भी फैसिलिटी आपको दिया जा रहा है। और यहाँ पर देखिए, those who had applied for modified pass certificate want to write in exam. तो यहाँ पर ये बताया गया है कि जिन लोगों ने जो फाइनल ईयर के थे उनको एक मॉडिफाइड ई मॉडिफाइड सर्टिफिकेट दिया गया था ताकि वो लोग क्रेडिट ले लें अपने कॉलेज से अपने फाइनल सेमेस्टर के रिजल्ट तैयार करने के लिए। तो अगर वो लोग चाहते हैं इन पर्सन मतलब Offline Exam देने के लिए, तो उन लोगों के लिए भी ऑप्शन खुला है। और जो ई मॉडिफाइड है वो सिर्फ क्रेडिट के लिए काम आएगा। अगर आप Offline Exam देते हैं कि nptel का, तो वो हमेशा काम आने वाला है आपके फ्यूचर में, कहीं भी आपको उसका यूज कर सकते हैं, तो वो वैल्यूएबल रहेगा आपके लिए। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है regular nptel exam certificate will be issued अगर आप एग्जाम देते हैं इन पर्सन का तो, in addition to the modified pass certificate that you have already obtained. तो इसका एक आपको मेल आया था, अगर आपके पास वो लिंक नहीं होगा तो हम आपको दे देंगे, आप कमेंट कीजिएगा। और देखिए ये भी काम आप 19 जुलाई शाम के 5 बजे से पहले करना होगा। लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, आप आपके पास अगर नहीं होगा तो कमेंट कर दीजिएगा, हम आपको पूरा लिंक प्रोवाइड कर देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। लेकिन I hope कि ये मेल सबके पास गया होगा, तो इसलिए मैं अभी प्रोवाइड नहीं कर रहा हूँ इसे। और यहाँ पर देखिए जिनका दो से ज़्यादा एग्जाम है सेम डे, तो उन लोगों के लिए होगा कि 8 अगस्त और 19 अगस्त को एग्जाम दिया गया है डेट। अगर आपका दो से ज़्यादा एग्जाम होता है तो आप उन दोनों एग्जाम को दे दीजिए। देखिए you can write two exams on the date exam given. अगर आपको उससे ज़्यादा होता है तो वो आपको Online में हो जाएगा, तो उसके लिए आपको यहाँ पर कुछ फर्दर इंस्ट्रक्शन आएगा अभी। और वो एग्जाम आपका 9 अगस्त को होगा और या फिर 21 अगस्त को हो जाएगा, ठीक, 9 10 21 20 और 21। तो यहाँ पर आप देख लीजिए 9 और 10 को हो जाएगा अगर आपका एक्स्ट्रा एग्जाम होता है तो, और उसके अलावा ये 19 की जगह पर 20 21 को हो जाएगा, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया हो। और इसके बाद हम देख लेते हैं और भी कुछ चीज़ें हैं। अगर आपको कुछ भी करना है तो आप डेडलाइन से पहले कर लीजिएगा, या तो आपको Refund लेना है, एग्जाम सिटी चेंज करना है, कोई भी चीज़ हो आप डेडलाइन से पहले कर लीजिए तो आपका सबमिट हो जाएगा जल्दी से। और अगर आप सिटी चेंज नहीं करते हैं तो आपको कौन सा सिटी में एग्जाम मिलेगा इसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए अगर आप सिटी चेंज नहीं करते हैं तो आपका जो प्रीवियसली जो आपने अप्रैल में फिल किया होगा सिटी वही रह जाएगा यहाँ पर, या फिर जो भी आपने लेटेस्ट में चेंज किया होगा अपना सिटी वही रह जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को इतना समझ में आ गया होगा। अब हम देख लेते हैं ये वाला कौन कौन सा सब्जेक्ट आपको कहाँ पर मिलेगा। तो ये देखिए ये है 8 अगस्त का। यहाँ पर आपको कोर्स आईडी मिल जाएगा, इसके थ्रू आप सर्च कर सकते हैं या फिर अपना ब्रांच वाइज सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मेरा मैकेनिकल इंजीनियरिंग में मैंने लिया था ये इंट्रोडक्शन टू फ्लूइड मैकेनिक्स, तो यहाँ पर आपको जाना होगा मैकेनिकल इंजीनियरिंग मेरा सर्च करना होगा, आपका जो भी ब्रांच होगा ब्रांच वाइज, ठीक है, क्योंकि उसमें नहीं था मेरा। तो ये देखिए इंट्रोडक्शन टू फ्लूइड मैकेनिक्स मेरा ये रहा। तो आप इस तरह से ब्रांच वाइज सर्च कर सकते हैं अपना कोर्स कि कौन से कोर्स को एग्जाम किस दिन को होने वाला थी। देखिए 19 अगस्त को मेरा एग्जाम है, जो भी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो I hope कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं ऐसी लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो मिलते हैं आप लोग से नई वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक आप सबका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।